तो क्या आप भी पटियाला पैंट सीखना चाहते हैं, वो भी बहुत इजी तरीके के साथ? तो चलिए आज के इस वीडियो में मैं आपको पटियाला पैंट बनाने का बहुत इजी तरीका बताऊंगी। तो पटियाला बनाने के लिए सबसे पहले हमें इसे डबल फोल्ड करना है, फिर इसे और एक फोल्ड करना है। तो जब तक मैं इसे फोल्ड कर रही हूँ, आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने टोटल चार फोल्ड कर लिए हैं। आप इसको अपने डिज़ाइन के अकॉर्डिंग ही फोल्ड कीजिएगा और अगर ये नॉर्मल प्लेन है तो आप किसी भी तरफ से इसे चार फोल्ड कर सकते हैं। इसके बाद हमें लेंथ लेनी है। तो लेंथ हमारा यहाँ पर 39 इंच है, जिसमें हमें प्लस वन करना है, यानी टोटल 40। अब 40 में हमें माइनस सेवन करनी है। तो सेवन इंच जो हमारे कमर पट्टी के लिए मैंने माइनस किया है, तो टोटल हमारा लेंथ है 33 इंच। इसके बाद मैं यहाँ पर मोहरी ले रही हूँ सात और एक आठ, यानी हमारा यहाँ पर टोटल एट इंच होने वाला है। अब यहाँ पर देखिए सेवन इंच हम लोगों ने पहले लेंथ से माइनस की थी, अब हम इसमें भी जो है हमारा जहाँ से जो है इसका आस्तीन बन रहा है वहाँ से भी हम सेवन इंच माइनस करेंगे फिफ्टीन में से, तो यहाँ पर बचा एट इंच और फिर इसको इस तरह से मिला लेना है। तो ये फिफ्टीन इंच मैंने कैसे निकाला, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में पूरी डिटेल में बता दूंगी। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने इस तरह का शेप दे दिया है, बस अब हमें इसे कट कर लेंगे। तो ये बहुत सिंपल तरीका है। आप जो हमारा आसन है वो एट इंच रख सकते हैं अगर आपका लेंथ थर्टी फाइव से फोर्टी या फोर्टी टू के अंदर है। आप बस पैंट का लेंथ देखिएगा, अगर थर्टी फाइव से थर्टी, थर्टी फाइव या थर्टी सिक्स से अगर फोर्टी तक हो तो आप एट इंच आराम से रख सकते हैं। और बाकी के लिए अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं आपको डिटेल में बता दूंगी। तो देखिए जहाँ पर हम लोगों ने आसन में एट इंच के लिए जहाँ पर निशान लगाया था वहाँ पर हमें एक छोटा सा पॉइंट करना है, क्योंकि यहाँ पर हम अपनी कली बैठाएंगे। और ये पॉइंट मैंने इसलिए किया है ताकि हमें याद रहे कि हमें कली कहाँ सेट करनी है। देखिए इसके बाद इस जगह पे हमें प्लीट्स बनानी है, तभी जो है हमारा प्रॉपर पटियाला पैंट रेडी होगा। इसके बाद मैं यहाँ से कमर पट्टी कट कर लूँगी। तो कमर पट्टी में हम लोगों ने सेवन इंच जो है पहले ही माइनस कर दिया था लेंथ से, और इसके साथ हमें दो इंच ऐड करनी है, दो इंच यानी कपड़े को फोल्ड करने के लिए। तो टोटल नाइन इंच ये लंबा होना चाहिए और चौड़ा ट्वेंटी फाइव इंच। तो ट्वेंटी फाइव ये मैंने अपने माप के अकॉर्डिंग किया है, कमर के साइज़ के अकॉर्डिंग। अगर आप चाहे तो कम बेसी कर सकते हैं। और लेंथ जो है हमारा नाइन इंच होना चाहिए।
तो देखिए मैंने इस तरह से इसको कट कर लिया है। ये कपड़ा डबल फोल्ड होना चाहिए, तो यहाँ मैंने सिंगल कट किया है, मैं ऐसे ही कट कर लूँगी। और ये रहा फ्रेंड्स हमारा कली। तो कली देखिए कैसे कट करना है। एक कपड़े को डबल फोल्ड करना है। इसकी चौड़ाई अढ़ाई से पौने तीन इंच होनी चाहिए और लंबाई लगभग साढ़े छः इंच। ये देखिए थोड़ा सा बड़ा है तो मैं इसको कट करके सेव कर लेती हूँ। ये इसको बनाना बहुत आसान है, बस आपको इसकी लंबाई और चौड़ाई देखनी है। इसी तरह के हमें एक और कली बनानी है, यानी टोटल दो। अब मैं इसकी स्टिचिंग बताऊंगी। तो सबसे पहले जो हमें इसका बॉटम का हिस्सा स्टिच करना है, तो देखिए पैंट का जो बॉटम का हिस्सा है यहाँ पर हमें इस तरह का जो है बॉकरम यूज़ करना है। आप किसी भी शॉप में जाके इसको जो है परचेज़ कर सकते हैं। इसके लिए देखिए मैंने एक पट्टी कट की है। इसको सीधे की तरफ हमें इस तरह से सेट करके बस नीचे हमें इसको स्टिच करना है। ये पट्टी मैं बॉकरम को सेट करने के लिए लगा रही हूँ। और ये पटियाला पैंट जो है फ्रेंड बहुत ही कम कपड़े में हो जाती है, दो से सवा दो मीटर कपड़े में ही आप इसको इजीली बना सकते हैं। और अगर आप फुल पटियाला देखना चाहते हैं तो उसके लिए भी मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं जल्द ही वो वीडियो आपके लिए लेके आऊँगी। इसके बाद देखिए बॉकरम को हमें इसमें सेट कर लेना है और एकदम साइड साइड में एक सिलाई लगानी है। वो सिलाई हमें ध्यान रखना है कि बॉकरम के ऊपर से ही हो, ताकि हमारा जो बॉकरम है वो सेट हो जाए। देखिए एकदम साइड साइड में मैंने सिलाई लगा ली है। अब हमें इसके दूसरा साइड में जो कपड़ा हमारा एक्स्ट्रा है हमें उसको कट करके निकाल लेना है और जितना आपको चाहिए आप फोल्ड करने के लिए आप उतना रख सकते हो। देखिए मैं इसके अंदर बॉकरम के अंदर एक्स्ट्रा कपड़ा को जो है डाल दे रही हूँ ताकि इसकी फिनिशिंग अच्छी आए। देखिए मैंने एकदम जो है इसको पूरे बॉकरम के जैसे कपड़े को फोल्ड कर लिया है और साइड साइड में सिलाई लगा लेंगे। अब इसके ऊपर हमें जो है सिलाई लगानी है। आप कोई सा भी डिज़ाइन बना सकते हो, अगर डिज़ाइन नहीं आती है तो आप नॉर्मल इसमें स्ट्रेट सिलाई लगा सकते हैं। तो देखिए मैं चौक से निशान बना के दिखा रही हूँ कि मैं इस तरह की टेढ़ी मेढ़ी सिलाई लगाऊंगी। ये पैंट जो है प्रिंटेड है इसलिए शायद आपको उतने अच्छे से डिज़ाइन समझ में ना आए, बट अगर आप प्लेन कपड़े पे करोगे तो ये डिज़ाइन बहुत ज़्यादा सुंदर लगेगी। तो देखिए बस इसी तरह से हमें टेढ़ी मेढ़ी डिज़ाइन बनाते जाना है और जो भी आप डिज़ाइन एक पैर में बना रहे हैं सेम वैसा ही डिज़ाइन आपके दूसरे पैर में भी होना चाहिए, नहीं तो देखने में ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा।
यहाँ देखिए फ्रेंड्स, मैंने जिगजैग वाला जो डिज़ाइन है वो कंप्लीट कर लिया है। ये जो है सिलाई इसलिए दिया जाता है ताकि हमारा बॉकरम जो है अच्छे से सेट हो जाए। मैं एक और जो है नीचे की तरफ स्ट्रेट सिलाई लगा दे रही हूँ। आप लोग पूरे में चाहे तो चार या पाँच स्ट्रेट सिलाई लगा सकते हैं। तो देखिए नीचे का बॉकरम हमारा जो है सेट हो चुका है। अब हमें इसमें कली ऐड करनी है, जो कली हम लोगों ने कट की थी। तो कली के लिए मैंने पहले ही निशान बना लिया था, देख सकते हैं आप। बस यहाँ पर हमें इसको बैठाना है। यहाँ मैंने दो कली भी कट कर ली है। कली का चौड़ा हिस्सा हमेशा नीचे की तरफ होगा और जो पतला वाला हिस्सा है वो ऊपर की तरफ। और बस हमें निशान से इसको रखकर इस तरह से स्टिच कर लेना है और फिर इसको स्टिच करने के बाद एक ऊपर से चाप सिलाई भी लगा लेनी है। इसी तरह उसी पैर में हमें दूसरे साइड में दूसरा कली जो है सेट कर लेना है इसी प्रोसेस के साथ। आप चाहे तो दोनों पैर में अलग-अलग लगा सकते हैं, लेकिन अगर आप एक ही पैर में दोनों कली लगाएंगे तो आपको अटैच करने में बहुत आसानी रहेगी। यहाँ देखिए मैंने दोनों कलियों को अटैच कर लिया है सेम उसी पैर में। अब दूसरा पैर भी मैंने जो है रेडी कर लिया है, जिसका दूसरा पार्ट जो है। अब इन दोनों को एक साथ हमें अटैच करना है कली के साथ। देखिए ऊपर से हमें इसको पकड़ना है, कली को इस तरह से अटैच करना है। याद रखिएगा कि दोनों का ये उल्टा साइड ही होना चाहिए, सीधा वाला साइड अंदर की तरफ होना चाहिए। और यहाँ देखिए मैंने कली को अटैच कर लिया है। अब सेम इसके सीधे की तरफ हमें एक चाप सिलाई लगा लेनी है। और फ्रेंड्स कली आप लोग ज़रूर कट कीजिएगा, इससे जो है पैंट बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल होता है, बैठने में कोई दिक्कत नहीं आती है और पहनने के बाद इसका शेप भी बहुत सुंदर आता है। इसके बाद देखिए इसी तरह से मैं दूसरे पैर में भी जो है कली को सेट कर लूँगी, दोनों को अटैच कर लूँगी। तो देखिए यहाँ पर हम लोगों ने कली को अटैच कर लिया है दोनों पैर के साथ। अब इसे हम जो है ज्वाइन कर लेंगे और इसमें साइड सिलाई लगा लेंगे। साइड सिलाई लगाने के लिए हमें दोनों को अच्छे से देखिए एक साथ रखना है। अब देख सकते हो कि दोनों का जो कली है वो एक ही जगह पे होना चाहिए, कोई भी आगे पीछे नहीं होनी चाहिए। और इसके बॉटम से हम इसको एक साथ मिलाएंगे। और यहाँ पर अब हमें इसके बॉटम के अकॉर्डिंग, मोहरी के अकॉर्डिंग ही हमें इसमें मार्क लगानी है। तो देखिए मैंने मोहरी सेवन इंच रखते हुए और साइड साइड में डेढ़ इंच का मैंने मार्जिन रखा है।
और नीचे की तरफ ये चौड़ा होगा, लेकिन जैसे ही ऊपर की तरफ जाएगा ये थोड़ा सा जो है पतला होते जाएगा। और कली में हमें एकदम इसी के शेप का जो है सिलाई लगाना है। तो देखिए हमें नीचे की तरफ से एकदम सिलाई लगाती जानी है। स्टार्टिंग में हमें कम से कम दो से तीन सिलाई लगानी है ताकि इसकी सिलाई पक्की हो जाए और ये आसानी से खुल ना जाए। जैसे जैसे मैंने निशान लगाया है वैसे वैसे मैं इस पर स्टिच करती जाऊंगी। और देखिए कली वाले जगह पे मैं सेम कली जैसा शेप में है वैसे ही शेप में मैं इस पर सिलाई लगाऊंगी। और फिर दूसरे साइड में भी इसी तरह से सिलाई लगाते जाना है। फ्रेंड्स, इससे पहले भी मैंने बहुत सारे पटियाला पैंट, साथ ही मैंने लहंगे ब्लाउज़ की बहुत सारी वीडियोस अपलोड की है। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो अभी जाकर मेरे चैनल पर देख सकते हैं। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर ले इसी तरह के नए नए चीज़ देखने के लिए और घर बैठे नई नई चीज़ें जानने के लिए। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसके बॉटम को जो है स्टिच कर लिया है। आप देख सकते हैं कि कितना सुंदर जो है इसकी फिनिशिंग आ गई है। अब हम इसके ऊपर वाले हिस्से को रेडी करेंगे, यानी कमर पट्टी को। तो जैसा कि मैंने पहले बताया था कि कमर पट्टी हमारा 25 इंच होना चाहिए, यानी टोटल 50 इंच का। इसके बाद इसका एक सिरा तो जो है ये ऑलरेडी हमारा स्टिच है, दूसरा साइड ओपन है। तो हमें इस साइड में देखिए पहले एक इंच ऊपर से स्टिच करना है, फिर एक इंच का गैप रखना है। मिडिल में हमारा बस एक इंच का गैप होना चाहिए। जैसे मैंने निशान लगाया है सेम वैसे ही हम इसको स्टिच करेंगे। तो ये इसीलिए ताकि हम इसमें अपना नाड़े के लिए जो है जगह बना सके। अगर आप इलास्टिक लगा के बनाना चाहते हैं तो आपको इस तरह की सिलाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब देखिए ऊपर से मैं इसको स्टिच कर लूँगी और बस निशान तक आकर ही हमें बैक चले जाना है। तो देखिए मिडिल वाले हिस्से में हम जो है नाड़े को सेट करेंगे और अब कपड़े को दोनों साइड में रखते हुए हमें इसमें जो है एक सिलाई लगा लेनी है, चाप सिलाई, ताकि कपड़ा हमारा सेट रहे।
तो यहाँ देखिए मैंने कपड़े को सेट कर लिया है। अब आप देख सकते हैं कि नाड़े के लिए हमारा होल एकदम परफेक्ट हो चुका है। अब कमर पट्टी के ऊपरी हिस्से को हमें फोल्ड कर लेना है। देखिए एक फोल्ड, इसके बाद फिर से एक फोल्ड हमें करना है। बस ध्यान रखना है कि नाड़े के लिए जगह बनाई रहनी चाहिए और बस इस तरह से पूरे गोल में हमें इसको स्टिच कर लेना है। फ्रेंड्स, इसके लिए ही मैंने इसको नौ इंच रखा था क्योंकि सिलाई में हमारा दो इंच चला जाएगा और ये टोटल जो है एंड में सेवन इंच ही बचने वाला है। तो देखिए पूरे गोल में इसी तरह से हमें इसको स्टिच करते हुए जाना है। तो देखिए यहाँ पर जो है ये पूरी तरह से हमारा कमर पट्टी जो है रेडी हो चुका है। अब हम लोग इसको जो है अपने बॉटम के साथ अटैच करेंगे। इसमें देखिए इसको हमें डबल फोल्ड करना है। एक तरफ तो हमारा निशान है ही जहाँ पर हमें नाड़े को लगाना है, दूसरे साइड में नीचे की तरफ एक छोटा सा पॉइंट करना है हमें। ये क्यों कर रही हूँ मैं आपको आगे बताऊँगी। तो अब हमें नीचे का बॉटम वाला पार्ट लेना है और बॉटम वाले पार्ट में आप देख सकते हैं कि एक कली है सामने की तरफ और एक पीछे की तरफ। तो सामने की तरफ जो कली है उसको हम सामने वाले जो कमर पट्टी है उसके साथ अटैच करेंगे और पीछे के साथ देखिए जहाँ पर निशान बनाया था अभी हमने उसके साथ इसको अटैच करेंगे। ये इसीलिए ताकि हमारा कपड़ा दोनों तरफ इक्वल रहे और हमें पता चले कि हमें कितने प्लीट्स बनानी है। इसको देखिए कुछ इस तरह से रखते हुए हमें यहाँ पर एक एक करके प्लीट्स बनानी है। आपका जितना भी कपड़ा आप उसके अकॉर्डिंग प्लीट्स बना सकते हैं। अगर आपका कपड़ा अढ़ाई से ज़्यादा हो तो ज़्यादा प्लीट्स बनेंगी और अगर कम है तो उसमें कम प्लीट्स बनेंगी, लेकिन ऐसे ही आपको बनाना है और परफेक्ट आपका पटियाला पैंट रेडी हो जाएगा। तो देखिए मैं एक एक करके प्लीट्स बना रही हूँ। प्लीट्स बनाते वक्त आपको ध्यान रखना है कि सारे प्लीट्स का जो डिस्टेंस है वो इक्वल होना चाहिए, कोई भी ज़्यादा पास या ज़्यादा दूर ना हो। इससे आपके पैंट की फिनिशिंग बिल्कुल अच्छी नहीं आएगी, इसलिए बस आप इस बात का ध्यान रखिएगा और जितने हो सके उतने प्लीट्स बना सकते हैं आप।
तो देखिए यहाँ पर मैंने एक एक करके सारे प्लीट्स बना रही हूँ। और जब आपको लगे कि आपका फैब्रिक अब नहीं है एक्स्ट्रा तो आप इसको नॉर्मल स्टिच कर सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ पर एकदम प्लेन दोनों को लगा के जो है एक साथ स्टिच कर ले रही हूँ। बस हमारा जो है फ्रंट में ही जो है कुछ प्लीट्स बनते हैं, बाकी हमारा ये एकदम प्लेन ही स्टिच होता है। और मैं पीछे भी एक छोटा सा प्लीट लगाऊंगी ताकि बैठने में कोई दिक्कत ना हो। देखिए दोनों साइड में एक एक प्लीट बना रही हूँ पीछे की तरफ। और सेम इसी प्रोसेस से हमें दूसरे साइड में भी प्लीट्स बना लेनी है। आप गिन लीजिएगा कि जितनी प्लीट्स आपकी एक साइड में हुई है उतनी ही आपको दूसरे साइड में भी करना है। ये देखिए फ्रेंड्स, इसकी प्लीट्स बन चुकी है और ये कितनी सुंदर लग रही है। सेम इसी तरह दूसरे साइड में भी मैं रेडी कर लूँगी प्लीट्स को और इसके बाद आप फाइनल लुक देख सकते हैं इसका। तो देखिए फ्रेंड्स का फाइनल लुक, इसकी प्लीट्स कितनी सुंदर लग रही है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं कल।